अगर आप पंजाब के अपराध की दुनिया के बारे में जानकारी रखते हैं, रुचि रखते हैं, तो ये खबर आपके लिए है। इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि sidhumoosewala की हत्या के बाद छः महीने के बाद जो इस पूरे मामले में मुख्य आरोपी है गैंगस्टर goldibrar, वो इस वक्त कहां पर छिपा हुआ है उसकी जानकारी, उसका लोकेशन अब भारत सरकार, पंजाब सरकार या फिर भारत के तमाम एजेंसियों के पास पहुंच चुका है। अब goldibrar बहुत जल्दी हो सकता है कि भारत आ जाए। इसमें हो सकता है, मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अभी भी इस पूरे मामले में संशय है। संशय इस बात का है कि goldibrar की लोकेशन तो इन सभी एजेंसियों के पास पहुंच चुकी है, लेकिन वहां से ला पाना उसे बहुत ज़्यादा मुश्किल है। दूसरी बड़ी बात ये बताएंगे कि आखिर goldibrar की लोकेशन वो मिली कैसे इन सभी एजेंसियों को। दरअसल goldibrar की एक छोटी सी गलती ने उसके लोकेशन का खुलासा तमाम खुफिया एजेंसियों तक पहुंचा दिया। तीसरी बात इस वीडियो में आपको ये बताने वाले हैं कि goldibrar ने एक बार फिर से अपना प्यार लुटाया है पंजाबी सिंगर mankirataulakh पर। चौथी बात इस वीडियो में ये भी बताएंगे आपको कि जिस तरह से कल एक और पंजाबी सिंगर babbumann को जान से मारने की धमकी मिली, उसके बाद पंजाब सरकार ने उनकी सुरक्षा बढ़ाई, उनके घर पर तमाम तरह की सिक्योरिटी वहां पर उपलब्ध करवाई गई। और ये चर्चा कल बहुत तेज़ी से पंजाब के अपराध की दुनिया में भी देखने को मिली, क्योंकि babbumann को छोटे मोटे हस्ती तो है नहीं, और punjabpolice जिस तरह से एक के बाद एक बड़ी बड़ी वारदातों का कहीं ना कहीं आलोचना झेल रही है पंजाब के अंदर, तो punjabpolice अब किसी भी कीमत पर इस तरह की वारदातों को अब पंजाब के अंदर नहीं होने देना चाहती है और इसके लिए वो पूरी कोशिश कर रही है। तो babbumann को सुरक्षा मिल चुकी है। तो इन सब बातों को अगर आप विस्तार से जानना चाहते हैं तो थोड़ा सा बने रहिए वीडियो के अंत तक। वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं होने वाला, पाँच से छः मिनट में हम खत्म कर देंगे। दरअसल गैंगस्टर goldibrar ने सोशल मीडिया पर कल एक पोस्ट किया और इस पोस्ट में उसने साफ साफ पंजाबी सिंगर mankirataulakh के लिए कुछ लाइनें लिखी हैं। वो लाइनें पंजाबी में लिखी हुई हैं। goldibrar के उस पोस्ट में लिखा हुआ है कि जिस नू अस्सी सपोर्ट करदे हाँ उस नू अस्सी सामने आके ते सीधा सपोर्ट करते हाँ। हालांकि मुझे पंजाबी ज़्यादा आती तो नहीं है, लेकिन टूटी फूटी थोड़ी बहुत आती है, तो हमने उसी अंदाज में जिस तरह से goldibrar ने अपने सोशल मीडिया के इस पोस्ट में लिखा है, मैंने आपको वैसे ही पढ़ के बता दिया। goldibrar के आप इस पोस्ट को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो goldibrar के लोकेशन का राज भी इसी में छिपा हुआ है। ऊपर देखिए goldibrar के नाम का सोशल मीडिया का पोस्ट है, ये प्रोफाइल है, और इसके ऊपर goldibrar ने जिसे टैग किया है, टैग करने वाले का नाम है lawrancebisnoi और थ्री अदर्स लिखा हुआ है। और अगर आप आगे देखेंगे तो उसमें लोकेशन का भी जिक्र किया गया है, जिसमें लॉस एंजल्स अमेरिका दिखाया जा रहा है। goldibrar जब ये पोस्ट कर रहा होगा तो शायद जब लोकेशन टैग का ऑप्शन था उसने रिमूव करना उस समय ज़रूरी नहीं समझा, या फिर उसकी आप गलती कहिए या फिर जानबूझकर कह लीजिए, उसने लोकेशन को रिमूव नहीं किया, लोकेशन टैग को रिमूव नहीं किया, जिसकी वजह से उसके इस पोस्ट में अब साफ साफ लॉस एंजल्स का लोकेशन दिखा रहा है, जो कि इस वक्त यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का लोकेशन है ये, और अगर goldibrar अमेरिका में है तो भारत सरकार के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाली है, क्योंकि आपको याद होगा sidhumoosewala की जब हत्या हुई थी तो गैंगस्टर goldibrar उस वक्त कनाडा में बैठा हुआ था और जो भी पोस्ट करता था या फिर उसके बारे में जितनी भी बातें निकल कर सामने आती थी उसमें यही बातें कही जाती थी कि goldibrar कनाडा में बैठा हुआ है। लेकिन अब से दो से तीन महीने पहले जिस तरह से एक खबर आई कि goldibrar अमेरिका के कैलिफोर्निया के सेफ हाउस में जाकर बैठ गया है, वहाँ से अब उसको वापस ला पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। हालांकि मुश्किल goldibrar को लाना इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि goldibrar अब ये कहा जा रहा है कि अमेरिका में ये शिकायत कर सकता है कि उसे उसके देश में इंसाफ नहीं मिला, जिसके लिए वो अब भारत में नहीं जाना चाहता है बल्कि यहीं का नागरिक बन के रहना चाहता है। और अगर ऐसा कुछ होता है तो वहाँ उस अमेरिका के कानून के हिसाब से उसे वहाँ पर मदद की जाएगी। लेकिन भारत सरकार भी अब पूरी कोशिश करेगी कि goldibrar को वापस वहां से लाया जा सके। वैसे goldibrar को अमेरिका में ये साबित करना कि पंजाब में किस तरह से उसके साथ अन्याय हुआ है या फिर उसे इंसाफ नहीं मिला और उसने बड़े से बड़े जघन्य कांडों को अंजाम दिया, तो शायद इसमें काफ़ी मशक्क़त तो उसे करनी पड़ सकती है। लेकिन इसमें देखना यही होगा कि टाइम जो है ना, टाइम बहुत ज़्यादा इसमें डिले देखने को मिलेगा। goldibrar हिंदुस्तान आएगा तो, लेकिन कब आएगा ये नहीं पता, समय सीमा जो है वो ज़्यादा हो सकती है। दूसरी बात ये कही जा रही है कि goldibrar ने Mankirat Aulakh के लिए जो पोस्ट में साफ साफ उसने लिखा हुआ है, उसमें उसने लिखा है कि जिसनू असी सपोर्ट करते हाँ उसनू असी सामने आके ते सीधा सपोर्ट करते हाँ। हालांकि इस पोस्ट में साफ साफ देखने से तो यही लग रहा है कि वो Mankirat Aulakh को सपोर्ट करने की बात कर रहा है। दूसरी तरफ Mankirat Aulakh के लिए goldibrar का ये पोस्ट कहीं ना कहीं Mankirat Aulakh को और ही भी ज़्यादा मुश्किलों में डाल सकता है, क्योंकि पंजाबी सिंगर sidhumoosewala के पिता बलकौर सिंह जी लगातार Mankirat Aulakh के ऊपर सॉफ्ट टारगेट बना रहे हैं और ये कहते हुए दिखाई देते हैं कि Mankirat Aulakh से एक बार फिर से पूछताछ करनी चाहिए। और Mankirat Aulakh का फोटो, उसकी तस्वीर अगर goldibrar सोशल मीडिया पर पोस्ट करता है तो कहीं ना कहीं अब Mankirat Aulakh की परेशानी भी इस मामले में बढ़ तो सकती है। खैर, अब देखना अहम होगा कि इस पूरे मामले में आगे क्या कुछ होगा। लेकिन जिस तरह से पंजाबी सिंगर babbumann को भी कल जान से मारने की धमकी दी गई, वो भी बहुत चौंकाने वाली बात थी। लेकिन उसमें ये दावा किया जा रहा है कि devindarbambiha गैंग है इसके पीछे, और सूत्र निकलकर सामने आ रहे हैं कि इसके लिए devindarbambiha गैंग के जो आका हैं वो अपने नाबालिग शूटरों को ट्रेनिंग दे रहे हैं कि babbumann को किस तरह से मारना चाहिए या फिर किस तरह से मारना है। तो इन सब को लेकर बम्बिहा गैंग के मंसूबे पर पानी फेरने के लिए punjabpolice एक्टिव हो चुकी है और बब्बू मान के घर की सुरक्षा अब चारों तरफ से बढ़ा दी गई है। कोई भी संदिग्ध व्यक्ति अगर बब्बू मान के घर के आसपास के इलाके में भी दिखेगा तो उस संदिग्ध व्यक्ति को हिरासत में लेकर उससे पूछताछ की जाएगी। तो आप बताइए, goldibrar के बारे में भारत सरकार को जानकारी तो मिल चुकी है कि वो इस वक्त यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में बैठा हुआ है, तो अमेरिका से उसे हिंदुस्तान लाना क्या इतना आसान है जितना आसान हम और आप सोच रहे हैं?
या फिर हम ये सोच रहे हैं कि पंजाब की सरकार, भारतीय सरकार या फिर भारतीय खुफिया एजेंसियां कुछ काम नहीं कर रही हैं। दरअसल ये जितना सीधा दिखाई दे रहा है उतना सीधा है नहीं। जैसा मैंने पहले कहा, goldibrar बहुत ही लंबे प्लान के तहत अमेरिका में गया है और अमेरिका में जाने का उद्देश्य भी उसका यही था, क्योंकि अमेरिका के कानून के हिसाब से वो वहाँ पर अपने प्लान के हिसाब से रह सकता है। तो खैर देखना है होगा कि अब आगे इस केस में क्या होने वाला है। वैसे आ, goldibrar की जानकारी पाँच छः महीने के बाद आखिर ये तो पुख्ता रूप से तो मिल गई कि goldibrar इस वक्त लॉस एंजल्स अमेरिका में बैठा हुआ है और वहीं पर बैठकर तमाम तरह की वारदातों को पंजाब के अंदर अंजाम दिलवा रहा है और वहीं पर आराम से सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हुए वो इन हत्याओं की जिम्मेदारी भी ले रहा है और अपनी दहशत फैला रहा है। तो इस वीडियो पर अपनी राय दीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपके बहुत सारे कमेंट आते हैं, आपके बहुत सारे सुझाव भी आते हैं। तो कई सारे लोग कहते हैं कि हम आपको आधी अधूरी जानकारी देते हैं, तो हम भी उसे एक बार देखते हैं और सोचने की कोशिश करते हैं, सुन के कई बार सुनते हैं कि हमने आधी अधूरी जानकारी क्या दी, तो हमें जो समझ में आता है हम उसे सुधारने की कोशिश करते हैं। वैसे आप प्यार बहुत देते हैं, इस तरह से प्यार देते रहिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।